नमस्कार, मैं हूँ शशि रंजन और आपका बहुत बहुत स्वागत है जनता टीवी में। लगातार चंडीगढ़ से हम ये कार्यक्रम करते रहे, BUDGET स्पेशल और कई सेशन, एक सेशन विधानसभा के अंदर चलता रहा, एक सेशन विधानसभा के बाहर चलता रहा। मकसद ये था कि चूंकि लोकसभा चुनाव है और उसके बाद विधानसभा चुनाव, और जो मौजूदा बीजेपी की सरकार है या मनोहर लाल जी की सरकार है, ये आखिरी BUDGET है इस कार्यकाल का। और ये देखना बहुत दिलचस्प था कि BUDGET कैसा आता है। लेकिन आपको पता है मैं नीम के पत्ते लेकर चलता हूं, और लेकिन सिर्फ इसका ये मतलब नहीं है, जहां कोई कुछ अच्छा करे तो थोड़ा उदार भी होना चाहिए, तारीफ भी कर देनी चाहिए, वरना लोगों को मुझसे उम्मीद रहती है कि नीम का पत्ता ही खिलाता चलेगा। आज मैं BUDGET को बहुत गंभीरता से देख रहा था, गंभीरता से यूं तो मैं हर चीज़ को देखता हूं, लेकिन बहुत गंभीरता से देख रहा था और मैं देखने की कोशिश कर रहा था कि सरकार चुनाव के प्रेशर में है कि नहीं है। और उसके बाद मैंने कई अपने सीनियर्स से और जो FINANCE, BUDGET और इन तमाम आर्थिक मसलों के जानकार हैं, मैं उनसे बात करता रहा। उन्होंने एक लाइन में कहा कि ये सरकार चुनाव के प्रेशर में लगती तो नहीं है। बहरहाल कई ऐसे मसले हैं और आज के इस सेशन में जो चंडीगढ़ से हम लाइव कर रहे हैं, FINANCE MNISTER कैप्टन ABHIMANYU खुद मौजूद है। बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद भाई साहब।
एक मैं 2018-19, जब 19-20 का आपने BUDGET पढ़ दिया तो 18-19 भी मैं उलट-पुलट कर रहा था, तो मुझे एक शेर उसमें दिखा कि कुछ फूल तो कुछ फूल खिलाए हैं हमने, कुछ और खिलाने हैं, पर मुश्किल ये है कि बाग में कुछ कांटे पुराने हैं।
पुराने हैं
तो 5 साल में तो बहुत सारे कांटे वाले पेड़ में एसिड वेसिड डाल दिया होगा अब आपने।
सब, विषय ऐसे डालने का नहीं था।
जी।
हमारे यहाँ कुछ ऐसे कांटे और ऐसे गड्ढे हैं जिनको दुरुस्त करने में, भरने में कुछ, अगर वित्त प्रबंधन की दृष्टि से
हम्म।
जो पिछली सरकार ने 10 साल गैर जिम्मेदाराना तरीके से HARYANA का वित्त प्रबंधन किया, ऐसा लगता है कि उनकी शासन चलाने में कोई रुचि नहीं थी। उन्होंने कभी परवाह नहीं की कि HARYANA का वित्त प्रबंधन किस दिशा में जा रहा है। उनके समय के 26,000 करोड़ रुपया बिजली कंपनियों का कर्जा हमने सरकार के कोष पर लिया, सरकार के खाते में लिया।
हम्म। जो उदय योजना के
कर्जा हमने नहीं लिया, उनकी सरकार के समय में था, बिजली कंपनियों पर लिया हुआ था, महंगा कर्जा था, हमने उसको सरकार के खाते में ट्रांसफर किया सस्ते।
हम्म।
थी, ब्याज की अदायगी करनी थी, उनको लगभग ढाई हजार छब्बीस सौ पचास करोड़ रुपए सालाना उनको रिलीफ मिल गया और मूल की अदायगी करने से भी छूट मिल गई।
हम्म। हम्म।
वो जब सरकार पर आया तो हमने सस्ता लोन लिया, तो उस पर हमें कुल मिलाकर के राज्य को 600-700 करोड़ रुपए की सालाना उसमें बचत हुई ब्याज में।
अच्छा, ये, ये और, और, और उधर बिजली कंपनी मुनाफे में भी आ गई।
चारों बिजली कंपनी मुनाफे में आ गई।
जी।
तो एक जो कांटा निकाला और उसके ऊपर हमारे ऊपर कर्ज बढ़ा और हमारी जो कर्ज लेने की क्षमता थी वो कहीं घटी, लेकिन हमने उस झटके को बर्दाश्त किया।
हाँ। हाँ। हम्म।
हमारे पास समय था अभी, लेकिन समय से दो साल पहले बिजली कंपनियों ने अपने एटीएनसी लॉसेज के लक्ष्य को पूरा किया और हमने फिस्कल डेफिसिट और जो हमारा डेफिसिट के पैरामीटर्स हैं उन मर्यादा में हम वापिस आकर के खड़े हुए, यानी कि उसको सुधार कर लिया। कांटे वो की व्यवस्था चल, हमारे जो बड़े HARYANA के प्राइड माने जाते थे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और H, H U D A जो आज एच एस वी पी हो गया, शहरी विकास प्राधिकरण कर ली, बेपनाह FINANCE उनकी आ गई। बीस बीस हजार करोड़ रुपए आज उनको चाहिए उस अपनी सारी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए, और उनको पूरी तरह से उनकी जो बेचने की क्षमता थी वो खत्म करके बेचा नहीं। सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणियां, सीबीआई, ईडी या सब उन चीजों की जांच करके और दोषी मान करके उनको आरोपित करके और अदालत कोऑपरेटिव बैंक की व्यवस्था को दुरुस्त करना, ये काम अभी भी वो गड्ढे हैं जो बचे हैं।
करने मतलब ये पांच साल में कितने कांटे निकले होंगे?
ऐसे उदय का मैंने आपको बताया छब्बीस हजार करोड़ रुपए का कांटा निकाला हमने।
हाँ, वो तो सक्सेसफुल रहा। जी।
कई जो हमारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं उनको हमने, आज मैंने रिपोर्ट दिया, उनको लाभ में लाने का काम किया। बिजली कंपनियां भी लाभ में आ गई हैं। जो आज से बीस साल पहले सुना करते थे चौबीस घंटे बिजली दो, एक भी गांव में चौबीस घंटे बिजली नहीं दी। आज तीन हजार दो सौ पाँच गांव में चौबीस घंटा बिजली है। सभी गांव के अंदर हम अगले साल दो साल में चौबीस घंटा बिजली दे देंगे। बिजली जो महंगी थी उनके समय में, हमने उसके दर लगभग आधे कर दिए पाँच सौ यूनिट तक।
आज भी कुछ सब्सिडी की बात आपने की बिजली में?
आज भी हमने और अतिरिक्त सब्सिडी की बात की है कि हमने जो कॉमन मैन है साढ़े इकतालीस लाख परिवारों में बिजली सस्ती करी, उस, उसकी सब्सिडी भी हमने अपने खर्चे में वहन करी।
जी। हाँ। हम्म।
और साढ़े इकतालीस लाख लोगों को लाभ दिया। आज हमने कहा कि जो कमेरा वर्ग है, जो दस्तकार है, शिल्पकार है, हाथ से काम करने वाला, कपड़े का काम करता है, चमड़े का काम करता है, मिट्टी के बर्तन बनाता है, लकड़ी का काम करता है, लोहे का काम करता है, वो 10 हॉर्स पावर, 20 हॉर्स पावर तक की मोटर वो लगाता है, तो उसको हम दो रुपये यूनिट सब्सिडी देंगे ताकि वो अपना काम धंधा कर सके। वो बेजमीन, वो विश्वकर्मा, भगवान विश्वकर्मा की वो संतति है, वो अपने हाथों से काम करेगा, 10-20 और लोगों को रोजगार देगा, अर्थव्यवस्था को मजबूत करेगा, अपने घर का पालन पोषण करेगा, किसी के भरोसे नहीं रहेगा और किसी को जो है उस किसी के ऊपर बोझ नहीं बनेगा। तो ये बिजली की हम सब्सिडी देने के लिए हमें कोई एतराज़ नहीं। तो इस प्रकार से हमने ये सारी जो आपने कहा कि पुराने जो हमने चीज़ें खराब कर रखी थी उनको दुरुस्त किया, पटरी पर लेकर के आए, नए विकास के रास्ते पर हम HARYANA को लेकर के गए हैं।
जब आप ये कहते हैं तो मैं आपके BUDGET को पिछले तीन चार BUDGET, ये पांचवा BUDGET आपने पेश किया है, मैं उसको पढ़ रहा था, राजस्व घाटा कम हो रहा है, आप कर नहीं लगा रहे हैं, तो ये चमत्कार कई बार समझने में मुश्किल होती है। राजस्व घाटा कम हो रहा है, आप पिछले पाँच साल पांच BUDGET जो आपने पेश किया, मुझे अगर मैं शायद गलत ना हूँ तो आपने कोई क्या टैक्स अलग से बढ़ाया नहीं है, ये कैसे संभव हो पाता है?
हमने टैक्स घटाया। आपको ध्यान होगा हमने पिछले साल भारत के प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें देश में बढ़ रही हैं।
वैट
हमने एक दिन में पाँच रुपए डीजल पेट्रोल की कीमतों को कम कर दिया और बहुत बड़ा हमारा जो रेवेन्यू था हमने उसको सेक्रीफाइस कर दिया। उसके बावजूद भी हमारा रेवेन्यू आगे बढ़ा। अभी जीएसटी की ग्रोथ है वो तो फिक्स है, वो तो अगले पाँच साल तक उसको एक ग्रोथ ट्रेजेक्टरी से ऊपर नहीं जाना। जीएसटी में भी पहले जीएसटी शुरू करने के बाद भी कितनी ही चीज़ों पर टैक्स को कम किया। आज जो वैट और एक्साइज टैक्सेशन के ज़माने में, एक्साइज के ज़माने में, सेंट्रल एक्साइज के ज़माने में, स्टेट एक्साइज के ज़माने में जो टैक्स लगता था आज सभी वस्तुओं पर 99% वस्तुओं पर कम हो गया जीएसटी आने के बाद, यानी कि टैक्स कम किया गया। अब ये बढ़ा कैसे, जो आपने कहा चमत्कार कैसे हुआ, ये हुआ है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग से, सब चीज़ों को ऑनलाइन कर देने से, पारदर्शी कर देने से। हमने तमाम तहसील को ऑनलाइन कर दिया। जो रजिस्ट्री होगी वो अब ई रजिस्ट्री होगी, जो स्टैम्प पेपर निकलेगा कोई कागज का स्टैम्प पेपर नहीं, अब ई स्टैंपिंग, ई स्टैम्प पेपर होगा। आज गिरी हुई रियल एस्टेट मार्केट में 2017-18 में जो हमारा स्टैम्प ड्यूटी का रेवेन्यू है वो लगभग साढ़े तेईस परसेंट बढ़ा और 18-19 का जो रेवेन्यू है उस बढ़े हुए रेवेन्यू पर लगभग 33% की दर से वो आगे बढ़ रहा है। रियल एस्टेट मार्केट गिरी हुई है, कोई बड़ा चमत्कार नहीं है। चमत्कार केवल एक है कि सब चीज़ों को पारदर्शी कर देना, कंप्यूटर पर ले आना, कोई घोला घपला घोटाला नहीं होने देना। तो हमारे अभी इतनी कैपेसिटी है कि हम वर्तमान दरों पर भी और वृद्धि कर सकते हैं। एक सामान्यतः हमारी जीएसटीपी की वृद्धि 8.2 परसेंट है, तो वो हमारा एक बेंचमार्क तो है ही कि जो रेवेन्यू में कन्वर्ट होना चाहिए। उसके अलावा भी हमने जो सुधार कर सकते हैं, जो कहीं पर टैक्स की इवेजन है, इवेजन को चेक करना है, कहीं कंप्लायंस नहीं है तो कंप्लायंस को इंश्योर करना है, लीकेजेस, पिलफरेजेस, इन सब चीज़ों को चेक करना है।
लीकेजेस, लीकेजेस आपने ये, ये जब आप राजस्व की बात करते हैं, मैं तो इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ नहीं, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में जो मैं लोगों को समझ सकता हूँ और आम दर्शक भी बोलचाल की भाषा को समझते हैं। कई दफ़ा ऑपोजिशन के लोग ये कहते हैं, मैं आंकड़े नोट कर रहा था जब आज ऑपोजिशन के तमाम नेता जब कह रहे थे, कह रहे थे जी वित्तीय घाटा एक करोड़ अस्सी चौरासी या पचहत्तर लाख के आसपास कैप्टन साहब के रिजिम में इस, इस गवर्नमेंट ने बढ़ गया। वो कहते हैं 2005 में जब चौटाला जी गए तो तेईस हज़ार करोड़ का, का वो था, कर्ज था। जब हुड्डा जी गए 2014 में तो लगभग चौरासी पचासी हज़ार करोड़ का था, अब वो एक लाख पचहत्तर अस्सी के आसपास हो गया है। वो कहते हैं कि कर्ज ये लगातार बढ़ रहा है। कैप्टन साहब या मनोहर जो सरकार है, मनोहर लाल जी की सरकार, वो कहती है हम डेवलपमेंट बहुत कर रहे हैं, पर कैपिटा आप कहते हैं बढ़ गया, पर कैपिटा में मैं आता हूँ, लेकिन एक तरफ ये कर्ज बढ़ रहा है, ऑपोजिशन के लोग कहते हैं कि आप प्रदेश को कर्ज में डुबा रहे हैं, है ना, ये क्या है गणित?
शशि जी, मैं इसको आपको बड़े आसानी से, बड़े साधारण से शब्दों में समझाता हूँ।
जी, मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट नहीं हूँ।
मैं साधारण शब्दों में समझाता हूँ कि विपक्ष के मेरे साथी हैं, उनको तो मुझे लगता है कि वो सरकार में भी थे तो उनको आंकड़ों की तब भी समझ नहीं थी, और विपक्ष में आने के बाद तो वो क्या समझ पाएंगे।
जी। हम्म।
दस साल हुड्डा की सरकार में जब वो गई है, उसके लास्ट चार साल का अगर मैं आंकड़ा, मैंने आज BUDGET के अंदर एक डॉक्यूमेंट दिया, BUDGET एट ए ग्लांस, उसमें एक पेज पे लिख के दिया है, उनकी साल दर साल जो कर्जा में वृद्धि दर थी वो उन्नीस प्रतिशत तक थी।
हम्म। हम्म।
हमने उस कर्जा की सालाना वृद्धि दर को बारह और पंद्रह प्रतिशत की रेंज में ला करके खड़ा कर दिया।
सोलह के आसपास किया,
तो पहले कर्जा ज्यादा ले रहे थे, अब ज्यादा ले रहे थे, आंकड़े तो वो भी नहीं बदल सकते, आंकड़े मैं भी नहीं बदल सकता हूं।
हम्म। हम्म।
अब उनको झूठ चलाने की आदत है, क्या उनको स्वीकार नहीं करना चाहिए कि छब्बीस हजार करोड़ रुपए महंगा कर्जा बिजली कंपनियों का उनके समय में लिया था, मैंने तो एक पैसा नहीं लिया, और वो छब्बीस हजार करोड़ रुपए हमने खाते में लेकर के HARYANA की जनता का पैसा बचाया, बिजली कंपनियों को प्रॉफिट में लाया, बिजली के बिलों को कम किया और जनता को राहत देने का काम किया।
हम्म।
और चार हजार करोड़ रुपए, तीन हजार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए, वो झूठ बोला करते थे सोलह सौ करोड़ बिजली माफ, हमने तो तीन हजार आठ सौ अट्ठासी करोड़ रुपए के करीब, ये सत्रह जनवरी अठारह जनवरी तक का रिपोर्ट है, हमने बिल माफ करके लिख करके दे दिया, ये आपके माफ हो गए।
हम्म। हम्म।
ये कैसे हुआ ये भी छोड़ देता हूं। जो हमने कर्जा लिया, मैंने आपको साबित किया कि पहले से कम वृद्धि दर पर कर्जा बढ़ाया और उनके समय का कर्जा अपने सिर पर लिया। और जहां तक HARYANA के राज्य की सकल घरेलू उत्पाद बढ़ रहा है, उसकी तुलना में जो एफआरबीएम की नॉर्म्स होती हैं, जो fiscal responsibility budgetary management act होता है, उसमें है कि आप सालाना जीएसटीपी का तीन परसेंट तक लोन ले सकते हो। मैं आज भी तीन परसेंट ले सकता था, पर मैंने तीन परसेंट नहीं लिया। मैं आज भी ढाई परसेंट का प्रोजेक्शन में काम चला रहा हूं। अगर आज चुनावी साल था तो मेरे ऊपर और हो सकता था कि मैं और ज़्यादा पैसा लेकर के और ज़्यादा मैं उसको पॉपुलिस्ट कोई पॉलिसीज में लाता नहीं। हमने कम लेके आए, हमने अपने डेफिसिट्स को कम किया, रेंज में रखा। हमने टोटल जो डेट की लिमिट है कि आपने अपने घरल सकल घरेलू उत्पाद की इतनी पच्चीस परसेंट से ज़्यादा आप लोन नहीं ले सकते। उदय के छब्बीस हज़ार करोड़, छब्बीस हज़ार करोड़ का मतलब शशि जी समझिए कि उस साल जब लिया था तो मेरे डेढ़ साल का जो लोन लेने की मेरी क्षमता थी वो एक ही साल के झटके में खत्म पुराने लोन ने कर दी थी, उसको भी हमने हजम कर लिया और उसके बाद भी हमने उस मर्यादा में वापस ले आए। आज भी हम 22 परसेंट कुछ में आज डेट टू जीएसटीपी के रेशो में खड़े हैं। तो जीएसटीपी हमारा बढ़ रहा है, पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है, तो पेइंग कैपेसिटी बढ़ रही है। तो स्वाभाविक है कि जो आज वो, आज मैंने उनका बयान सुन रहा था कि कर्ज, ये सरकार तो कर्ज लो और घी पियो, आज जनता को हम घी पिला रहे हैं। कर्ज लेते थे वो कर्ज वो खुद ही घी पी जाते थे या अपने दिल्ली बैठे आकाओं को पिलाते थे। हमने साबित किया जो हम कर्ज ले रहे हैं वो हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर में उसको स्पेंड किया है। कैपिटल एक्सपेंडिचर खर्च किया। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब में पुल बनाने में, स्कूल बनाने में, अस्पताल बनाने में हमने निर्माण में खर्च किया है। वो कर्ज लेते थे वो उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में खर्च कर देते थे। हमने साबित किया कि 102 परसेंट के करीब जितना कर्ज लेते हैं उसका 102 परसेंट तो मैं कैपिटल एक्सपेंडिचर में लगाता हूं, तो ये बेहतर है। आज जो हम कर्ज वापस दे रहे हैं, जो ब्याज वापस दे रहे हैं, ये उन्होंने लोन लिया होगा तो उसका तो वापस दे रहे हैं ना। तो अब कभी हमने पिछली, हमसे पहली पीढ़ी ने कोई स्कूल बनाए हम पढ़े, कॉलेज बनाए हम पढ़े, अस्पताल बनाए हमारा इलाज हुआ, हम सड़क पे, बसों में, ट्रेन में चले, उन्होंने लोन लेकर के पिछली पीढ़ी ने बनाया, हमें सक्षम बनाया, तो आज हम उसको वापस कर रहे हैं। आज हम लोन लें और अपने खर्चे पर लें जैसी पिछली हुड्डा सरकार करती थी, तो वो है पाप। आज हम लोन लें ऐसे चीज में खर्च करें जो अगली पीढ़ी इस्तेमाल करेगी, तो ये है धर्म, एसेट क्रिएट करें, ये धर्म है।
जो एसेट क्रिएट करे।
हम धर्म अनुसार वर्त रहे हैं और वो जो कर रहे थे, आज इसके लिए सीबीआई, ईडी और ये सब आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले उनको जमानत पे आना जाना।
तो कांटा तो दोनों तरफ निकलता है, आपने वो वाला कांटा निकाला। रामविलास जी ने उनको 10 तारीख को, मुझे याद है कि जींद में एक दूसरा कांटा निकलवाने की बात कर रहे थे। बहरहाल कांटे भी कई तरह के होते हैं ना। मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ, चुनाव से डर नहीं लगता क्या आपको?
नहीं, चुनाव से
वो अगर डर, मतलब डरते, चुनाव का प्रेशर और डर रहता है कि नहीं रहता है? ये आखिरी BUDGET है, इसके बाद आपको भी चुनाव में जाना है, लोकसभा चुनाव भी है, तो दो चार पांच करते बम्पर टाइप की घोषणाएं, जय जयकार हो रहा होता अभी।
शशि जी, शशि जी, अगर मैंने चार साल ईमानदारी से काम करके जनता की सेवा की है तो मुझे आखिरी साल में जनता को लुभाने की कोई बहुत दबाव की आवश्यकता नहीं है।
जी। हम्म।
चार साल अगर जनता की सेवा नहीं करे, फिर आगे उसको कंपनसेट करने की कोशिश करे, तो ये है, मैं समझता हूं कि फिर ये ईमानदारी नहीं है। हमें जनता ने संविधान के अनुसार पाँच साल की सेवा का मौका दिया। हमने ईमानदारी से जनता के सामने परिवारवाद को खत्म किया, जातिवाद को, क्षेत्रवाद को, सब चीजों को समाप्त करके ईमानदारी से नौकरियां दी। हुड्डा साहब ने पांच साल की एवरेज में नौ हजार नौकरियां दी, पर्ची पे दी, पैसे पे दी, सिफारिश पर दी, परिवार में दी। हमने नौ हजार साल जो पांच साल में उन्होंने दी, उसकी तुलना में बहत्तर हजार नौकरी सरकारी हम दे देंगे ईमानदारी से, योग्यता के आधार पर। तो आप बताइए हमें आखिरी साल में क्या करने की आवश्यकता है? अगर हमने जनता को ईमानदारी से जनता के विकास में पैसा खर्च किया, पेंशन हजार से दो हजार रुपये हमने कर दी, हमने जो कर्मचारियों का हुड्डा सरकार का जो बिल था तनख्वाह का और पेंशन का, वो पंद्रह हजार चार सौ रुपये था, चार सौ करोड़ रुपए था सालाना। आज मैं तीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए सालाना दे रहा हूं। तीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए सालाना आज मेरा तनख्वाह का और पेंशन का बिल है। तो मैंने ईमानदारी से सातवां वेतन आयोग दिया, मैंने दस अलाउंसेज दे दिए, तो मुझे आज क्यों किसी प्रकार से डरने की आवश्यकता है? जब हम पांचों साल काम करेंगे, रात दिन काम करेंगे, बिना छुट्टी लिए काम करेंगे, नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व हमारे साथ है, तो मनोहर लाल जी का जो पवित्र और सादगी भरा जीवन हमारे नेतृत्व हमारे साथ है, तो हमें क्या आवश्यकता है?
तो आखिरी तो आखिरी BUDGET में डरने की जरूरत नहीं है। ये 1500 करोड़ का आपने बजटरी एलोकेशन किया है, आपने डाला, और वो लगता है कि मोदी जी से इंस्पायर्ड भी है, जो अभी 6000, अ, जो एक सहायता उसको कह लीजिए कि किसानों को दिया जा रहा है।
जी, निश्चित तौर पर।
ये आपने बजटरी एलोकेशन कर दिया। अब चलिए फिर मैं तारीफ करूंगा तो लोग कहेंगे बीजेपी वालों ने मुझे खरीद लिया है, लेकिन ये हकीकत है कि, कि, कि नहीं नहीं, ये हकीकत, ये ठीक है जो है वो मैं, मुझे मानने में कोई दिक्कत नहीं है
ना, आप मत करिए, मैं जवाब दे दूंगा। आप, आप, आप हमें नीम के पत्ते खिलाइए, कोई बात नहीं, हमारी सेहत के लिए अच्छा है,
ना। वो, वो तो सर मैं प्रचुर मात्रा में लेके चलता हूँ, वो तो सामने कोई भी रहे मात्रा प्रचुर रहता है।
कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
लेकिन ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि घोषणाएं बहुत होती हैं और चुनाव के वक्त में घोषणाएं बहुत होती हैं। मैंने पहली बार ये देखा कि योजना अभी आई नहीं है, क्योंकि आपके पास टाइम रहा नहीं होगा, मोदी जी से इंस्पायर्ड हुए होंगे, आपने BUDGET में 1500 करोड़ दे दिया कि अब योजना बनाओ और इसको खर्च करो। वो योजनाएं कब तक बन जाएंगी?
मैं आपको एक उदाहरण देता हूं।
जब हम 2014-15 में सरकार में चुन करके आए तो हमारे ध्यान में आया कि पिछली सरकार के समय में वो खिलाड़ियों को इनाम राशि देनी है। इनाम राशि की घोषणा उन्होंने की, BUDGET में प्रावधान देखा तो sports डिपार्टमेंट में BUDGET में प्रावधान ही नहीं था। आया कि नंबरदारों के मानदेय बढ़ोतरी करके देना है। जब देने का सोचा तो BUDGET में देखा कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट में प्रावधान नहीं था। ऐसे करके कितनी ही घोषणाएं थी। 243 करोड़ रुपए पिछली सरकार के समय का प्राकृतिक कारणों से हुआ फसल के नुकसान का मुआवजा देना था, उसके लिए कोई व्यवस्था। अब ये सारी चीजें हमने एक सीखा कि ये ठीक नहीं है, घोषणा घोषणा कर दो और उसका प्रोविजन ना करो। इस BUDGET में हमारे सामने जब विषय आया, भारत के प्रधानमंत्री जी ने 5 साल से लगातार देश के किसानों को समृद्ध और खुशहाल बनाने के लिए रात दिन एक किया है। 10 साल से स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट धूल खा रही थी, गुम बस्ते में पड़ी थी, निकाला, धूल झाड़ी, एक एक करके सिफारिशों को लागू करना शुरू किया। प्रधानमंत्री कृषि फसल बीमा योजना, फसल बीमा योजना को लागू कर दिया, जोखिम मुक्त किसान हो गया। अब किसान को अपनी फसल बोते हुए डर नहीं है कि किसी कारण से नुकसान हो गया तो उसका ये लागत भी नहीं मिलेगी, अब उसको लागत भी मिलती है, मुआवजा मिलता है। भावांतर भरपाई की योजना लागू हुई है, एमएसपी में वृद्धि हुई है। किसान के लिए फिर भी मोदी जी ने समझा 2022 तक किसान की आय को बढ़ोतरी करने के लिए केवल सिंचाई की व्यवस्था कर देने से, केवल इनपुट की कॉस्ट को घटा देने से बात नहीं बनने वाली। उन्होंने एक बड़ा क्रांतिकारी कदम उठाया जो हिंदुस्तान तो क्या दुनिया के इतिहास में शायद किसी BUDGET में नहीं हुआ होगा कि 75,000 करोड़ रुपए की राशि एक मुश्त और एक बार नहीं, वो राशि 75,000 करोड़ रुपए की सालाना कमिटमेंट 12 करोड़ किसान परिवारों को 6,000 रुपए प्रति वर्ष मिलेगा। और 75,000 करोड़ रुपए की राशि बहुत बड़ी होती है, समझ लीजिए रेल BUDGET से बड़ा ये एक नए प्रकार से कृषि BUDGET की शुरुआत करने की एक बहुत बड़ी ये क्रांतिकारी पहल की। आप जरा सोचिए, अगर कांग्रेस ने 70 साल के कार्यकाल में 50 साल राज किया, आज वो कहते हैं राहुल गांधी जी के 17 रुपए का प्रतिदिन का क्या फायदा। मैं उनसे जवाब मांगता हूं कि आज के समय में सालाना 6000 रुपए की वैल्यू आपके खोए हुए 50 साल की, आज की वैल्यू अगर 6000 माने 3 लाख रुपए प्रति किसान आपने धोखा किया 50 साल, नेट प्रेजेंट वैल्यू आज 6000 दे रहे हैं, अगर आज की वैल्यू काउंट करूं तो 3 लाख रुपए बनती है 50 साल में। वो 3 लाख रुपए का हिसाब दें, और क्या ये 6000 रुपए देना बुरा है? 75,000 करोड़ रुपए का हमने उससे इंस्पायर होकर के कि HARYANA प्रदेश में जो दोनों योजनाएं आई हैं ये फार्मर्स किसानों के लिए, तो उनको ये मिलेगा। दूसरी, असंगठित क्षेत्र के मजदूरों के भविष्य की सुरक्षा के लिए, सामाजिक सुरक्षा के लिए पेंशन की योजना।
ये आपने ऐड किया।
हमने कहा ये दोनों वर्ग जो लाभार्थी हैं, हमें भी इनको अपनी तरफ से कुछ टॉप अप करना चाहिए।
क्योंकि लैंडलेस की बात बहुत हो रही थी,
जी, अब माननीय मुख्यमंत्री जी के जहन में और बड़ी बात हुई। उन्होंने कहा कि HARYANA प्रदेश के सभी परिवारों में कोई परिवार अनछुआ नहीं बचना चाहिए। और भी कोई ऐसा वर्ग है जो इस केंद्रीय स्कीम से आज कवर नहीं हो रहा, जो HARYANA में कोई ऐसा ब्लाइंड स्पॉट है क्या, कोई ऐसा अंधेरा कोना है क्या जहां तक वो रोशनी BUDGET की नहीं पहुंची है। उन्होंने कहा कि हम इसमें ऐसे सब पात्र को ढूंढेंगे जो किसान है, जो खेतीहर मजदूर है, जो काश्तकार है, जो सीरी सांझी है, जो दस्तकार शिल्पकार है, जो कमेरा वर्ग है, जो लैंडलेस, जो हाथ से कमाने वाला है, जो अपने दो हाथों से काम मेहनत करके वो एक मिट्टी का काम करता है, कोई लकड़ी का काम करता है, कोई लोहे का काम करता है, कोई सोने चांदी की मजदूरी करने का काम करता है, जिसने भी प्रकार के चमड़े का कोई काम करता है, ये जो कमेरा वर्ग है ये भी अपनी कोई छोटी मोटी मशीन लगा करके अगर ये अपने स्वरोजगार के और, और लोगों को रोजगार के अपने कोई काम धंधे खड़े करता है, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता है, ये ऐसे आदमी को भी हम कोई सहयोग दे सकें। तो इसलिए हमने आज एक ब्लॉक, HARYANA के इतिहास में भी 1500 करोड़ रुपए कभी किसी एक वर्ग के लिए अलग से ऐसे प्रावधान नहीं किया होगा। हमने घोषणा नहीं की, हमने प्रावधान किया,
BUDGET आपने निकाल दिया, ये पैसा पैसा रखा है।
प्रावधान कर दिया, पैसा पड़ा है, ये रख दिया, ये पैसा रख दिया।
ये योजना कब तक बन जाएगी CAPTEN साहब?
अब योजना, जैसे मैंने कहा कि हम उस कॉर्नर्स को आइडेंटिफाई करना चाहते हैं, कोई अनछुए ना बचे। मुझे लगता है अगले दो चार दिन में एक एप्लीकेशन ऑफ माइंड होगा और इनको क्रिस्टलाइज कर पाएंगे।
मतलब ये मान के चले कि एक आध डेढ़ महीने के अंदर ये सारी चीजें धरातल पर दिखनी शुरू हो जाएंगी।
सौ फीसदी, और जिस डेट से घोषणा है जिससे होनी चाहिए लागू, हम कोई उसमें हम ये गड़बड़ नहीं करते साहब, हम तो जो कहते हैं वो करते हैं।
ये हाँ जी जी। एक और आप अपने BUDGET भाषण में कह रहे थे पर कैपिटा इनकम कि उसका बड़ा ज़बरदस्त ग्रोथ हुआ है और टॉप थ्री फोर स्टेट्स में अब HARYANA भी आ गया है, या नंबर, नंबर वन पे आ गया, नंबर, हाँ नंबर वन पे आ गया, ठीक है, नंबर वन पे आ गया।
नंबर वन पर है बड़े राज्यों में, नंबर वन पर बड़े राज्यों में।
अब आपके मित्र तो सिर्फ बीजेपी में नहीं है ना, बाहर भी हैं, कुछ इधर हैं कुछ उधर हैं, तो जो आपके प्रति प्रतिद्वंदी जो हैं अपोजिशन पार्टीज में, वो कह रहे हैं कि जरा ये फरीदाबाद और गुड़गांव हटा दीजिए, फिर पूछिए कि पर कैपिटा इनकम कितना है।
वो गलत नहीं कह रहे हैं, वो ठीक कह रहे हैं। आप मुंबई को महाराष्ट्र से निकाल दीजिए तो फिर आप महाराष्ट्र को असेसमेंट करना चाहेंगे। आप तेलंगाना से हैदराबाद को निकाल दीजिए, फिर आप देखें कर्नाटक से बेंगलोर को निकाल दीजिए। शहर में पर कैपिटा इनकम वो एक सामान्य है, वो ज़्यादा होती है और महानगर में और ज़्यादा होती है, तो उसका लाभ उसमें बाकी सारा राज्य भी कंट्रीब्यूट करता है और उसका लाभ भी सारे राज्यों को मिलता है।
हम्म, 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 हम्म।
गुरुग्राम अगर फरीदाबाद बना है तो HARYANA प्रदेश के पैसे से वो बना है, HARYANA प्रदेश ने उसमें अपना निवेश किया है। आज वो जनरेट करता है तो HARYANA प्रदेश को उसका लाभ मिलता है। लेकिन अगर ये रीजनल इंबैलेंस है, अगर ये क्षेत्रीय असंतुलन है, तो इसके जिम्मेदार कौन है? इसके जिम्मेदार हैं जिन्होंने अतीत में सरकारें चलाई हैं। उन्होंने क्यों नहीं ये रोड का नेटवर्क अंदर तक पहुंचाया? क्यों नहीं उन्होंने अंदर की इंडस्ट्रीज को उन्होंने सहयोग करके वो इंडस्ट्री का ढांचा खड़ा किया? क्यों नहीं उन्होंने ग्रामीण क्षेत्र के अंदर खादी विलेज इंडस्ट्रीज के क्लस्टर्स के माध्यम से रोजगार की संभावनाएं, स्वरोजगार की संभावनाएं और छोटे उद्योग, मध्यम उद्योग को खड़ा किया? क्यों नहीं उन्होंने एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया कि पूरे HARYANA प्रदेश में एक समान विकास की स्थिति बने?
जबकि आधा HARYANA एनसीआर रीजन में है।
तो ये उन्होंने ये सब चीजें नहीं की। हिसार का एयरपोर्ट भले अभी तक फ्लाइट उसमें रेगुलर फ्लाइट नहीं चली है, लेकिन हमने बना के खड़ा कर दिया कि अब उस पर वो एयरपोर्ट दस हजार फुट की एयर स्ट्रिप बन रही है, उस पर बड़े जहाज आएंगे, वहां रिपेयर होगा, मेंटेनेंस होगा। साढ़े तीन हजार एकड़ जमीन हमने वहां पर उसको नाम कर दी, तीन हजार एकड़, साढ़े तीन हजार एकड़ और तैयार करके रखी हुई है, और आज वो रेलवे लाइन को पूरा कर रहे हैं। ये जिस प्रकार से हम अपने विकास को मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब, हम नांगल चौधरी महेंद्रगढ़ के अंदर हजार एकड़ जमीन एक्वायर करके वहां बना रहे हैं, फार्मास्यूटिकल हब हम करनाल में बना रहे हैं। हमारी सरकार ने इस बात को, क्षेत्रीय संतुलन को कम करने के लिए एंटरप्राइज प्रमोशन पॉलिसी में जो इंसेंटिव स्कीम है उसको भी हमने ऐसे बनाया कि जो Category सी और डी के ब्लॉक हैं, इंडस्ट्रियली बैकवर्ड ब्लॉक हैं, उसमें हमने इंसेंटिव्स इतने ज्यादा दिए हैं कि इंडस्ट्री वहां पर आए, वहां निवेश करे, उसको बेनिफिट मिले। तो आने वाले समय में ये जो क्षेत्रीय संतुलन है इसको कम करना भी हमारा एक लक्ष्य है। फिर भी हमारे इसमें महानगर का जब विकास हुआ है तो स्वाभाविक है उसमें अगर पर कैपिटा इनकम ज्यादा है तो उसका लाभ बाकी राज्यों को भी मिले, हम इसके प्रयास करते हैं।
चलिए, मतलब एक तो कृषि पे एक आखिरी सवाल, कृषि पर आपका मेजर फोकस तो दिखा है मुझे इसमें। दूसरा, आप तो खुद ही BUDGET बना रहे हैं तो आ, बेहतर होगा कि आप अगर बताएं कि जो सेकंड मेजर फोकस है, मैं यूथ के लिए ढूंढ रहा था क्योंकि एक बहुत बड़ा चंक है युवाओं का नौकरी, तो पारदर्शिता की बात जो आप लोग करते हैं और अभी ग्रुप डी की नौकरियों का आया भी। दूसरा मेजर फोकस कहाँ रहा आपके BUDGET?
हमारा दूसरा रोजगार सृजन है और यूथ का जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसको समस्या को ख़त्म करना है। आपने देखा होगा कि पिछले चार पाँच सालों में हमने एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट के BUDGET में बहुत वृद्धि की है और हमारा पूरा ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लगभग अस्सी हज़ार के करीब हमने उनको रजिस्ट्रेशन करा करके हमने उनको सक्षम युवा योजना के तहत कवर करते हुए अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस भी दिया, उनकी स्किलिंग भी की, अप स्किलिंग भी की, उनकी प्लेसमेंट भी की, कहीं उबर ओला के साथ मिलकर के, कहीं कहीं सिक्योरिटी कंपनी के साथ मिलकर के, कहीं जॉब फेयर लगा करके हमने एक वातावरण बनाया है कि हमने उनको आइडेंटिफाई करके उनको जॉब्स दिलाना है और साथ में उनको तब तक स्किलिंग करना है या उनको किसी न किसी काम में लगाना है सक्षम योजना के तहत। अब बारहवीं के लोगों का भी हमने रजिस्ट्रेशन करके उस पर भी आगे काम करना है, इसलिए हमने उसको BUDGET भी दिया है।
अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस के लिए भी BUDGET दिया है। पहले जो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस की तुलना में आज हमारा देखेंगे तो उसमें दसियों बीसियों गुना आज वो दिया जा रहा है। पहले तो कुछ मतलब टुकड़े भी नहीं थे देखा जाए तो। इसी प्रकार से जो हमने आज ये योजना शुरू की स्वरोजगार के लिए, बिजली की सब्सिडी देने की बात की है, हमने जैसे बताया Category सी डी ब्लॉक के अंदर हमने इंडस्ट्रियल सपोर्ट करने की बात की है, हमने एंटरप्राइज प्रमोशन पॉलिसी में जो HARYANA चौदहवें नंबर पर था ईज ऑफ डूइंग business में देश में, हम तीसरे नंबर पर ले आए, उत्तर भारत में पहले नंबर पर ले आए। इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट आएगी तो स्वाभाविक है उसमें रोजगार की संभावनाएं और ज़्यादा बढ़ेंगी। तो इसमें ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर हमारा बहुत फोकस है, स्किलिंग पर बहुत फोकस है, यूथ को ठीक दिशा देने पर हमारा बहुत इस BUDGET के अंदर फोकस हमने किया। सबसे बड़ा उदाहरण मैं शशि जी देना चाहूँगा, HARYANA तो क्या आप कल्पना करें, क्या HARYANA जैसे प्रदेश में आप बावन साल के इतिहास में कोई पांच साल की सरकार ऐसी जिसने बहत्तर हजार लोगों को ईमानदारी से, योग्यता के आधार पर, बिना पर्ची, बिना पैसे, बिना परिवार के संबंध के उनको सरकारी अधिकारी कर्मचारी बना दिया। ये यूथ के लिए इससे बड़ा स्वर्णिम काल HARYANA में कभी आया था क्या? झोपड़ी में बैठा हुआ व्यक्ति पढ़ा लिखा योग्यता के आधार पर कभी कल्पना नहीं कर सकता था कि पिछली सरकारों में उसको कोई सरकारी सरकारी बनाएगा। अरे घर में बैठे हुए व्यक्ति के चिट्ठी भेजी कि आज से आप सरकारी अधिकारी हैं, आज से आप सरकारी कर्मचारी हैं, आज से आप सरकार हैं। जब इसको ईमानदारी से, बिना पैसे के, बिना सिफारिश के जब वो सरकारी बन जाएगा तो अगले तीस पैंतीस साल वो जनता की सेवा करेगा। ये यूथ के लिए ही तो है। ये बहत्तर हजार नौकरी हो जाएंगे साहब पांच साल के इस हमारे कार्यकाल में, जो एक क्रांति हुई है साहब, और जिसको जनता में यूथ आज पूरा, आज क्यों वो साथ दे रहा है, देख रहा है कि इन्होंने अपना सब कुछ सेक्रीफाइस किया, भाजपा के कार्यकर्ताओं ने अपना सेक्रीफाइस किया है, भाजपा के कार्यकर्ताओं ने अपने जो एक HARYANA की राजनीति में अधिकार माना जाता था उसको उन्होंने त्याग करने का काम किया है कि हम अपने नए HARYANA के निर्माण के लिए न जात पर, न पात पर, न पैसे पर, न पर्ची पर, न कुछ सिफारिश पर, न परिवार पर, कुछ क्षेत्र पर नहीं, जो मेरिट पर है वो सरकारी हो गया।
ये तो मेरा आखिरी था, लेकिन सर अचानक मेरे दिमाग में, मैं पिछले कई दिनों से चंडीगढ़ में स्पेशल BUDGET स्पेशल कार्यक्रम कर रहा हूँ। ये किसान जितने आते हैं नेता, वो एक चीज़ बार बार कहते हैं, हालांकि मैं उसको समझता हूँ लेकिन फिर भी आपसे समझना चाहता हूँ। वो कहते हैं कि जो बीमा कंपनियां हैं, सरकार क्यों नहीं कोई अपनी बीमा कंपनी बना लेती है और जो किसान के का जो बीमा का पैसा है वो प्राइवेट कंपनीज में जा रही है, तो सरकार को भी फायदा होगा और किसान भी सुरक्षित महसूस कर पाएंगे। क्या टेक्निकली ये संभव है?
मैं आपको एक चीज बताता हूं, HARYANA प्रदेश में आज हमने BUDGET में भी दिया है, कल एक उत्तर में भी दिया था कि चार सौ कुछ करोड़ रुपए किसानों का बीमा राशि कटी, वो प्रीमियम कटा।
लगभग 1300 करोड़ रुपए, 1200 और 1300 के बीच में वह नुकसान का मुआवजा मिला। सरकार का मिलाकर के 800 करोड़ रुपए के करीब बीमा कंपनियों को मिला और बीमा कंपनियों ने लगभग 400-500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त मुआवजा दे दिया। अब इसमें बताइए कि इसमें किसान का कोई नुकसान हुआ क्या? इसमें सरकार का कोई नुकसान नहीं, सरकार ने भी अपना कंट्रीब्यूशन दे दिया। जो 400 करोड़ रुपए अतिरिक्त दिया वो किसका नुकसान है?
बीमा कंपनियों का हुआ,
कंपनी का। क्या वो नुकसान सरकार में लेकर के और खर्चा डालें? नंबर एक। नंबर दो, ये बीमा का business एक प्रोफेशनल काम है
हम्म,
और सरकारी बीमा एजेंसियां भी हैं,
पीएसयू, हम्म,
बीमा कंपनियां भी हैं, वो भी इसमें पार्टिसिपेट करके आई हैं, उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया जिसने।
हम्म,
और ये सारी कंपनियां जो है ये बहुत बड़े, ये बीमा का जो इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके बड़े सख्त और कड़े नियमों के तहत काम करती है। कोई भी गड़बड़ करके भाग नहीं सकता है। ये भी बहुत ही आरबीआई जिस प्रकार से बैंकों पर नियंत्रण करता है, आईआरडीए इंश्योरेंस कंपनीज के ऊपर, तो ये एक बड़े कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में रेगुलेट की जाती हैं और ये चला रही हैं। भविष्य में कोई ऐसी स्केल, इकोनॉमी ऑफ स्केल भी तो चाहिए
हम्म, हम्म।
जिससे उसको वायबल बनाया जाए।
हाँ, मतलब कई लोग ये बात समझते नहीं है, मैं तो समझता था, लेकिन मुझे ये भी एक चीज़ लगता है कि सरकार का काम है वेलफेयर का, वो सड़क बनाए, रोजगार पैदा करे, मतलब वो कंपनी ना चलाए।
मैं ये इसको वेलफेयर मानता हूं, लेकिन आपने ठीक कहा कि कंपनी जब वो बनती है, ये आपने बिल्कुल ठीक बात को पकड़ा कि अंततोगत्वा हमारे जो एक संस्कार बना हुआ है उस पीएसयूज की वर्किंग में, उसमें एफिशिएंसी कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज्ड है।
हम्म, हाँ, मतलब सरकार कंपनी ना चलाए ना। हाँ, हम्म,
हम कोऑपरेटिव बैंक भी तो चला रहे हैं, उनकी जो स्थितियां हमें मालूम है।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो इसीलिए आप जब अपने कानूनों को सख्त रखिए, अपने प्रावधानों को सख्त रखिए, कोई अगर प्राइवेट कंपनी वाला कोई गलती करता है तो उसको आप सख्ती से उस पर प्रहार करिए, आप उसको जो सजा देनी सजा दीजिए, लेकिन किसानों के हितों के साथ कोई समझौता नहीं।
हम्म।
और जो आज प्रमाण सामने है साहब।
चलिए CAPTEN साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद,
और शुक्रिया इस बात के लिए कि चुनाव के दबाव में नहीं आए। मैं तो BUDGET में देख रहा था कि कितने ढोल नगाड़े बजेंगे, लेकिन बजे तो ऐसे बजे कि वो परमानेंट बजते रहे, जैसे 1500 करोड़ का आपने दे दिया BUDGET कि भाई योजना बनाओ और चलाओ। बहुत बहुत शुक्रिया इस बातचीत के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो लगातार देखते रहिए Janta TV. वादा है हमारा आपसे सबसे पहले सबसे आगे हर खबर, और लगातार चंडीगढ़ से हम ये कोशिश करते रहे कि एक सेशन अगर विधानसभा के अंदर चल रहा है तो तीखे सवालों के साथ एक सेशन विधानसभा के बाहर चलता रहे। लगातार ये सिलसिला, ये दौर जारी है। और हाँ, चुनाव आ रहा है, चुनाव पे नज़र रखिए, क्योंकि लोकतंत्र में वोट दे करके सो जाना मतदाताओं का काम नहीं है। वोट देते हैं उसके बाद 5 साल जगे रहिए। और वैसे भी चुनाव मतलब Janta TV. लगातार देखते रहिए Janta TV. बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।